हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल Divya Chandani पर। और आज हम लोग आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आए हैं जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम्स लाइक vanrakshak जो कि आपका दिसंबर में होने वाला है, जो कैंसिल हुआ था। उसके अलावा CET 12th level और ग्रेजुएशन लेवल दोनों इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं और रीट वाले भी इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को बिना किसी देरी किए हुए। इससे पहले भी हमारी बहुत सारी क्लासेस आ चुकी हैं क्वेश्चंस की, अगर आपने उन्हें नहीं देखा है तो Vanrakshak MCQ series वगैरह ऐसे करके आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। उन प्लेलिस्ट में आपको ये जो क्लासेस हैं वो अवेलेबल हो जाएंगी। अगर आप इनकी पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल Divya Chandani मैम जो कि है टेलीग्राम पे, आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा, तो वहाँ पर पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी। ओके, एंड एक चीज़ और, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें जो भी इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। चलिए देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चंस की तरफ हम लोग चलते हैं। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन में हम लोग 180 तक कर चुके हैं। क्लियर? देखो, डाउन सिंड्रोम एक अनुवांशिक बीमारी है जो होता है। जेनेटिक डिजीज क्या होती है? जब इस जीन्स में कुछ गड़बड़ हो जाती है, अब जीन्स में गड़बड़ या तो गुणसूत्रों में, गुणसूत्रों की संरचना में परिवर्तन आ जाए, यानी कि क्रोमोसोम्स के स्ट्रक्चर में चेंज आ जाए, या फिर जो क्रोमोसोम से गुणसूत्र हैं उनकी संख्या में परिवर्तन हो जाए, चेंज हो जाए, तो उससे ये डिजीज़ हो जाती है। ओके, और ये जो जेनेटिक डिसऑर्डर्स होते हैं ये ऐसे होते हैं कि आप इनको क्योर नहीं कर सकते हैं, इनको ठीक नहीं किया जा सकता है। तो यहाँ पे पूछा गया है डाउन सिंड्रोम एक अनुवांशिक बीमारी है, अनुवांशिक विकार है जो होता है। अब यहाँ ध्यान रखिएगा कि गुणसूत्रों की संख्या में जब परिवर्तन होता है, गुणसूत्रों की संख्या में जब परिवर्तन होता है तो डाउन सिंड्रोम हो जाता है। आपके लिए प्रश्न है कि कौन से क्रोमोसोम में गड़बड़ होता है। इतना बता देती हूँ, हमारे दो टाइप के क्रोमोसोम्स होते हैं। एक तो होते हैं ऑटोसोम, जिसे आप कायिक गुणसूत्र कहते हैं, जिनसे आपकी काया का निर्माण यानी कि आपके शरीर का निर्माण होता है, जो आपकी बॉडी में लगभग 22 जोड़े हैं। क्लियर? और एक आपके होते हैं एलोसोम, एलोसोम या जिन्हें आप बोलते हैं सेक्स क्रोमोसोम। ओके, और ये आपकी बॉडी में होता है वन पेयर। अगर हम बात करें मेल के अंदर तो मेल में तो ये होता है एक्स वाई और फीमेल के अंदर होता है ये एक्स एक्स। तो यहाँ पर इतना बता देती हूँ कि डाउन सिंड्रोम को मंगोलिज्म भी कहते हैं और आपका ये जो ऑटोसोम है इसमें गड़बड़ होती है, बट कौन से गुणसूत्र में गड़बड़ होती है ये आपके लिए क्वेश्चन है। ओके, और आंसर ज़रूर करना है। क्वेश्चन आपको इसी वजह से दिए जाते हैं ताकि आप उनके आंसर्स करें और वो फिर आपको याद रहें। बट आप में से बहुत सारे कुछ ऐसे भी हैं कि हम तो ढीठ ही रहेंगे, हम आंसर्स नहीं करेंगे। चलिए, तो गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन की वजह से ही डाउन सिंड्रोम होता है, जिसे मंगोलिज्म भी कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट देखो, मानव शरीर में सर्टोली कोशिकाएं पाई जाती हैं। सर्टोली सेल्स आपको बताना है, लार्ज इंटेस्टाइन यानी कि बड़े आंत, अग्नाशय, वृषण या लीवर। सर्टोली सेल्स जो है ये पाई जाती है वृषण यानी कि टेस्टिस में पाई जाती हैं, पुरुष में पाई जाती हैं और ये शुक्राणु उत्पादन के लिए जो एफएसएच है उसको स्टिमुलेट करने का काम करती हैं और साथ ही में जो हमारे शुक्राणु की जो कोशिकाएं होती हैं, जो शुक्राणु होते हैं उनको न्यूट्रिशन देने का काम भी सर्टोली सेल्स ही करती हैं। ओके, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है चूना पत्थर का रासायनिक नाम क्या है। चूना पत्थर लाइक सीमेंट वगैरह, चूना पत्थर आपको बताना है इसका chemical name. First calcium carbonate, sodium chloride, magnesium chloride या सोडियम सल्फाइड। तो इसका जो राइट आंसर है, जैसे कि मैंने आपको ना क्लासेस में पहले भी बोला है, आप जब क्वेश्चंस करते हैं तो खुद से भी आइडिया लगाया करो कि क्या हो सकता है। अगर नहीं लगता है तो आंसर्स देखें, बट पहले कोशिश करें कि अगर आपने पढ़ाई अच्छे से की हुई है, आपका बेस क्लियर है, तो आप खुद से भी देने की कोशिश करें। ओके, तो राइट आंसर आपका होगा कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट जो है इसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, चूना पत्थर कहते हैं। नेक्स्ट, एल्निको नामक मिश्र धातु का निर्माण कौन सी धातुओं के द्वारा होता है? एल्यूमिनियम, कोबाल्ट, निकल या सभी। एल एल्निको जो है इसका इस्तेमाल हम लोग एक परमानेंट मैग्नेट बनाने के लिए, स्थायी चुंबक बनाने के लिए करते हैं और इसके अंदर हम कुछ धातुओं का इस्तेमाल करते हैं। एल्निको से ही याद हो जाना चाहिए आपको कि एल्यूमिनियम, निकल और cobalt, aluminium, nickel, cobalt, alnico, तो इन सभी धातुओं का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट आपके पास प्रश्न है, जब दो समानांतर समतल दर्पण के बीच में कोई वस्तु रखी जाती है तो बनने वाले प्रतिबिंब की संख्या कितनी होती है। अब यहाँ से एक चीज़ आप बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा कि जैसे कि ना समतल दर्पण वो होते हैं जिनमें आप अपने आप को देखते हैं। आपके घरों में जो भी मिरर होते हैं, जो भी दर्पण हैं, शीशे हैं जिनमें आप अपना फेस वगैरह देखते हैं, वो जो दर्पण है वो है समतल दर्पण यानी कि प्लेन मिरर है। अब प्लेन मिरर जब दो ऐसे रखे गए हैं तो इनके बीच में कोई भी एंगल नहीं है, एंगल ज़ीरो है। तो आपको ये बताना है कि जब ऐसे कोई दो दर्पण रखे जाते हैं और उनके बीच में कोई वस्तु रख दी गई है तो जो प्रतिबिंब बनते हैं उनकी संख्या होती है इनफाइनाइट, ठीक है, यानी कि अनंत होती है। कैसे? कुछ इस प्रकार से। अब देखिएगा, जस्ट अ मिनट, यहाँ पे दो दर्पण और दो दर्पण के बीच में कोई वस्तु है, अगर ये इमेज इसकी यहाँ पर बनेगी तो ये इमेज इस वाले के लिए वस्तु का काम करेगी और ऐसे ऐसे करके बहुत सारी अनंत इमेज बन जाती हैं। क्लियर? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके सामने भी एक और मिरर रखा गया है, इस प्रकार से यहाँ पर इतनी सारी इमेज बन रही हैं।
नेक्स्ट, डेंगू बुखार है जो उत्पन्न होता है। डेंगू, अब ध्यान रखिएगा डेंगू क्या है, अभी आप लोग देख भी रहे हैं कि डेंगू मलेरिया वगैरह ये बहुत ज़्यादा फैल रहा है। तो किससे होता है? मच्छर के काटने से होता है। और कैसा है? वायरल डिजीज़ है, यानी कि वायरस के थ्रू होता है। तो एक मच्छर है जो इस वायरस को कैरी करके चलता है और जब आपको काट जाता है तो वो वायरस आपकी बॉडी में चला जाता है, जिसकी वजह से डेंगू हो जाता है। तो डेंगू में ना हमारी सेल्स होती हैं वो उनकी संख्या में कमी आ जाती है। अब बताना है कौन सी सेल्स, जो हमारी ब्लड सेल्स है ना, जैसे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, तो आपको इनमें से बताना है कौन सी सेल्स हैं जिनमें, जिनकी संख्या कम हो जाती है अगर डेंगू हो जाए। दो क्वेश्चंस हो गए हैं आज के, आंसर्स करना है आपको। वायरस के द्वारा होता है और मादा एडीज मच्छर होता है जिसके द्वारा डेंगू फीवर होता है। क्लियर? अगर प्रोटोजोआ और मादा एनाफिलीज मच्छर की बात करेंगे तो मलेरिया, मलेरिया किससे होता है? ठीक है, मलेरिया जो है ये एक प्रोटोजोनल डिजीज़ है और ध्यान रखना है कि ये एनाफिलीज मच्छर के द्वारा होता है। और अगर एडीज़ की पूछेंगे तो एडीज़ के द्वारा डेंगू होता है। चिकनगुनिया एडीज़ मच्छर के द्वारा ही होता है चिकनगुनिया भी। क्लियर, जिसे हड्डी तोड़ बुखार भी कहते हैं। नेक्स्ट, एक एथलीट को तत्काल ऊर्जा के रूप में क्या दिया जाना चाहिए? एथलीट जो भागा दौड़ वगैरह जिनका काफ़ी ज़्यादा काम होता है, यानी कि जो भी हमारे स्पोर्ट्समैन वगैरह ये जितने भी होते हैं, तो आपको बताना है कोई भी हमारा एथलीट है उसको बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए अपना काम करने के लिए, वर्कआउट करने के लिए, तो आप उसको क्या देंगे? हालांकि वैसे अब से आपका जो न्यूट्रिशन वाला टॉपिक है, अभी कुछ देर में इस क्लास के बाद आपको उस क्लास का भी जो रिकॉर्डेड सेशंस हैं वो मिल जाएंगे न्यूट्रिशन वाले, उसमें हम लोग बहुत डिटेल से बात करने वाले हैं। तो ध्यान रखिएगा एथलीट को अगर इंस्टेंट एनर्जी चाहिए तो हम देंगे कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट जो है ना ये हमारी बॉडी में इंस्टेंट एनर्जी देने का काम करता है, क्योंकि इसका पाचन हमारे मुंह से ही शुरू हो जाता है। कोई भी चीज़ अगर आप खाते हैं जिसका जितना जल्दी पाचन होगा आपको उतनी ही जल्दी एनर्जी मिलती है। कार्बोहाइड्रेट जैसे कि हमारे फ्रूट्स हैं, अनाज हैं, आ, कोई भी मीठी चीज़ें, शुगर वगैरह, उन सभी में कार्बोहाइड्रेट होता है। जैसे ही आप मुंह में रखते हैं तो हमारी जो सलाइवा है, लार है, उसमें एंजाइम होता है टायलिन, जो उसको वहाँ वहीं से ही पचाना शुरू कर देता है। इसी वजह से तो बोला जाता ना खाने को अच्छे से चबाया करो। तो ध्यान रखिएगा कार्बोहाइड्रेट सबसे जल्दी इसका पाचन होगा और इसी वजह से आपको सबसे जल्दी एनर्जी भी कार्बोहाइड्रेट से मिलती है। जैसे कि आप लोग कई बार होता है ना ग्लूकोज वगैरह पीते हैं, बहुत ज़्यादा थके हारे से फील कर रहे हैं, ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट ही है और सबसे सिंपल फॉर्म है, इसी वजह से ग्लूकोज से आपको इंस्टेंट एनर्जी मिलती है। क्लियर?
नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है, दो माइलिन शीट के बीच में स्थित गैप को क्या कहा जाता है? Axon, cyton, node of Ranvier या सोमा बॉडी या कोशिकाएँ। ये सारे हमारे न्यूरॉन के ही पार्ट हैं। न्यूरॉन यानी कि तंत्रिका कोशिका, तंत्रिका तंत्रिका जो कोशिका है वो हमारे पूरे नर्वस सिस्टम का पार्ट है और इसका राइट आंसर होगा नोड ऑफ रेनवियर। कैसे देखते हैं, देखो ये पूरा जो है ना, ये पूरा क्या है, न्यूरॉन है। ये पूरा क्या है, ये पूरा है न्यूरॉन, यानी कि आप इसको बोल सकते हैं नर्व सेल यानी कि तंत्रिका कोशिका। आपका पूरा जो नर्वस सिस्टम है वो इसी के ऊपर ही टिका हुआ है। आपके पूरे बॉडी में ये जो नर्व सेल्स हैं ये फैली हुई हैं, जो सिग्नल्स को, मैसेज को ट्रांसमिट करने का काम करती हैं। मुझे अगर अपना हाथ हिलाना है तो क्या होगा, जब मुझे हाथ हिलाना है तो ये सिग्नल ब्रेन के पास जाएगा और ब्रेन फिर कमांड करेगा कि हाँ ये हाथ मैं हिला सकती हूँ, तभी मैं ये हाथ हिलाऊंगी। अब बोलोगे कि मैम इतना जल्दी फास्ट हो जाता है, हम अभी सोचते हैं, सोचते भी नहीं है और हिल जाता है। तो ये जो प्रोसीजर होता है ना सिग्नल्स को, मैसेज को ट्रांसमिट करने का, बहुत फास्ट होता है। इसी वजह से आपने जस्ट अभी आपके माइंड में जस्ट क्लिक ही किया है और आपने वो एक्शन कर दिया। ओके, चलिए, तो ये हमारा पूरा न्यूरॉन है, सबसे बड़ी कोशिका है ये। और ध्यान रखना है कि इसके अंदर ये वाला जो हिस्सा है ना, ये है एक्सॉन। एक्सॉन के ऊपर ये जो आप येलो कलर की देख रहे हैं ऐसे गोल राउंड में, ये है माइलिन शीट जो एक्सॉन के ऊपर चढ़ी हुई होती है। अब दो माइलिन शीट के बीच में ये जो आप स्थान देखते हैं ये है नोड ऑफ रेनवियर। इसे क्या बोलते हैं, नोड ऑफ रेनवियर कहते हैं। क्लियर? तो ध्यान रखिएगा, दो माइलिन शीट के बीच का जो गैप है उसे नोड ऑफ रेनवियर कहा जाता है। ये बीच में ये वाला जो पार्ट है इसे हम सोमा बॉडी या कोशिकाएं कहते हैं। ये जो इस प्रकार से धागे नुमा सी संरचना है इसे डेंड्राइट्स कहते हैं। ये जो बेलनाकार संरचना है इसे एक्सॉन कहते हैं। क्लियर? चलिए आगे नेक्स्ट है, निम्न में से अनुप्रस्थ तरंग कौन सी है? निम्न से निम्न में से ट्रांसवर्स वेव्स कौन सी है? ध्वनि तरंगे, स्प्रिंग में उत्पन्न तरंगे, तनी हुई रस्सी में संचरित तरंगे या ए, दो और तीन दोनों। अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य तरंगों के बारे में मैंने आपसे पहले भी बहुत बार बात करी है, तो ध्यान रखिएगा ऐसी तरंगे जो माध्यम के लंबवत होती हैं, जो माध्यम के इस प्रकार से परपेंडिकुलर होंगी, उसे हम अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं। तो जब आप रस्सी को ऐसे जोर से हिलाओगे ना, तो रस्सी इस प्रकार से करेगी और उसमें जो वेव्स प्रोड्यूस होंगी वो है अनुप्रस्थ। ध्वनि जो है ये मीडियम के समानांतर होती है इस प्रकार से, तो ये आपकी अनुदैर्ध्य यानी कि लॉन्गिट्यूडनल है।
जब हम स्प्रिंग की बात करते हैं, स्प्रिंग को खींचोगे तो जस्ट छोड़ोगे तो वो भी ऐसे ही हो रहा है, तो उसके अंदर भी अनुदैर्ध्य तरंगे ही हैं, यानी कि लॉन्गिट्यूडनल है। तो आपको ये बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि जैसे कि या तो आप प्रकाश भी बोल सकते हैं, प्रकाश और तालाब, तालाब में जो उत्पन्न तरंग है, पत्थर फेंकने पर जो तालाब में तरंग उत्पन्न होती है वो भी कैसी है, वो भी आपके अनुप्रस्थ है। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है इस टाइप के अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य, और साथ में आपकी इलेक्ट्रॉनिक जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है, यानी कि विद्युत चुंबकीय तरंगे, और वनपाल के एग्जाम में आपने वहाँ से क्वेश्चन देखा भी होगा और वो हमने क्लास में पहले किया भी था। अब जिसने अच्छे से क्लास लगाई होगी तो उसका सही भी हुआ होगा। देखो नेक्स्ट आपके पास प्रश्न है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है 331, अगर 332 भी होता मीटर प्रति सेकेंड। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता रहता है ध्वनि की चाल भी बढ़ती रहती है। जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होगा, अगर यहाँ पे ज़ीरो से ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ रहा है दो तीन चार पाँच दस, तो ऐसे ऐसे ध्वनि की चाल भी बढ़ती रहेगी। तो साउंड की जो वेलोसिटी है वो भी क्या होगी, वो भी आपके बढ़ती रहेगी। क्लियर? नेक्स्ट देखिए लॉक्सो। लॉक्सो मैंने आपको कल भी करवाया था। एक डिजीज़ आती है जिसका नाम है टिटनेस। इसमें हमारा जो नर्वस सिस्टम है वो प्रभावित हो जाता है। नर्वस सिस्टम यानी कि आपके ब्रेन वाला हिस्सा प्रभावित होता है। कैसा है? बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है। और ध्यान रखिएगा कि टिटनेस में अगर बहुत ज़्यादा सीवियर कंडीशन हो जाती है तो लॉक्सो यानी कि जो जबड़ा है वो खुलना बंद हो जाता है। क्लियर? तो राइट आंसर आपका क्या होगा? डी। बाकी डिप्थीरिया, निमोनिया, सिफिलिस, ये सारी आपको ध्यान रखना है। ये सारी कौन सी डिजीज है? तो ये सारी बैक्टीरियल या बैक्टीरिया से, जीवाणु से होने वाली डिजीज है। क्लियर? नेक्स्ट, अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपना कमेंट मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कि क्लास कैसी लग रही है, और साथ में क्लास को एंड तक देखा करो। मैं छोटी-छोटी क्लासेस इसी वजह से बनाती हूँ ताकि आप सारी पूरी पूरी क्लासेस को देख पाएँ, क्योंकि जब ज़्यादा लंबी क्लास होती है तो हमें थोड़ा सा बोरियत आता है कि अरे इतनी लंबी क्लास है, नहीं हो पाएगी। इसी वजह से छोटी-छोटी क्लासेस आप ईजिली कर सकते हो। अब जो फीमेल हैं, जो लड़कियां हैं, जो घर में काम वाम होता है जिनको, तो वो अपना काम करते करते चला दिया करो, ठीक है, आप इजीली देख सकते हो। नेक्स्ट देखो, तेल पानी की सतह पर फैलता है क्योंकि तेल पानी की तुलना में सघन है, तेल पानी से कम सघन है, तेल का प-, अ, अ, सतह तनाव पानी से अधिक है। अगर अधिक हो तो का, अ, सॉरी, अगर अधिक होता तो एक ही जगह पर रहता, कम होता है सतह का, तेल का सतह तनाव जो पृष्ठ तनाव है वो कम होता है, इसी वजह से तो फैल जाता है। पृष्ठ तनाव कहता है कि आप कम से कम जगह घेरोगे इसी वजह से अगर पृष्ठ तनाव, सरफेस टेंशन कम है तो वो चीज़ फैल जाती है। क्लियर? तो यहाँ पे आपका डी नंबर ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट, रडार का उपयोग किस लिए किया जाता है? रडार है, सोनार है, ऐसे प्रश्न आपसे अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब इसका तो यहाँ से आपका फुल फॉर्म का भी पूछ लिया गया था, ठीक है। देखिएगा, रडार का जो इस्तेमाल है वो किया जाता है दूर की वस्तुओं की पहचान करना और उनका पता लगाना। जैसे कि अगर कोई भी एनिमी की आ, कोई भी रॉकेट है, कोई भी वायुयान अगर हमारे एरिया में आएगा तो रडार, हमारे बहुत सारे रडार सिस्टम लगे हुए हैं, तो वो उन्हें पहचान कर लेंगे कि ये हमारा नहीं है। तो रडार का क्या काम है? दूर की वस्तुओं की पहचान करना और आ, उसका पता लगाना। नेक्स्ट, ट्राइटियम किसका समस्थानिक है? Oxygen, hydrogen, phosphorus and nitrogen. सबसे पहले तो ये एक रेडियो वाला रेडियो आइसोटॉप है, मतलब कि ये आपका आ, रेडियो समस्थानिक है। क्लियर? अब बात कर लेते हैं कि है क्या मैम, ये तो बता दो क्या है। देखिएगा, आपके पास ना एक हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का ध्यान रखिएगा इसके तीन समस्थानिक होते हैं, one H one, one H two और वन एच थ्री। समस्थानिक समझते हैं ना, आइसोटॉप, जिसमें क्या होगा, परमाणु की संख्या, यानी कि सॉरी एटॉमिक नंबर, परमाणु क्रमांक, इलेक्ट्रॉन की संख्या, प्रोटॉन की संख्या, ये तो बराबर होती है, परंतु जिनके अंदर द्रव्यमान संख्या अलग-अलग हो जाएगी और न्यूट्रॉन की संख्या भी अलग-अलग होती है, उसे हम कहते हैं आइसोटॉप। तो ध्यान रखिएगा, सिर्फ हाइड्रोजन ही एक ऐसा इकलौता है जिसके नाम भी दिए गए हैं, बाकी आपके बहुत सारे ऐसे हैं जैसे कि कार्बन है, उसके भी समस्थानिक वगैरह हैं, फास्फोरस के भी हैं, ऑक्सीजन के भी हैं, बट उनके नाम नहीं दिए गए हैं, सिर्फ इसी के ही दिए गए हैं। तो ये जो वन एच टू है इसका नाम है ड्यूटीरियम, ठीक है, और इसका नाम जो है वो क्या है, ये है ट्राइटियम। और ये कैसा है, ये है रेडियो आइसोटॉप, और इसका जो इस्तेमाल है वो हैवी वाटर, हैवी वाटर यानी कि भारी जल बनाने में किया जाता है। क्लियर? प्रोटियम को ही हम लोग हाइड्रोजन भी कहते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि किसमें न्यूट्रॉन की जो संख्या है वो ज़ीरो है, तो आपका आंसर होगा इसमें न्यूट्रॉन ज़ीरो है। अगर वहाँ पे हाइड्रोजन ना देकर ऑप्शन में प्रोटियम दे दिया जाए तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, राइट आंसर आपका होगा हाइड्रोजन। क्लियर? नेक्स्ट, नेक्स्ट आपके पास प्रश्न है, एबी रक्त वर्ग वाले समूह को सार्वत्रिक दाता यानी कि यूनिवर्सल एक्सेप्टर कहा जाता है।
यूनिवर्सल एक्सेप्टर कहा जाता है। अब ऐसा क्यों कहा जाता है तो ध्यान रखिएगा, एक्चुअली ना ए बी ग्रुप है और ए बी के अंदर जैसा ब्लड ग्रुप होगा वैसा ही एंटीजन होता है। तो इसके अंदर एंटीजन होता है कौन सा, इसके अंदर एंटीजन होगा ए बी प्रकार का होता है। तो ध्यान रखिएगा कि इसके अंदर एंटीजन तो है पर इसके अंदर एंटीबॉडी नहीं होता है, इसके अंदर एंटीबॉडी जो है वो नहीं होता है, इसी वजह से किसी का भी खून ले लेता है। तो ध्यान रखिएगा उसके अंदर एंटीबॉडी, एंटीबॉडी का अभाव होता है, एंटीबॉडीज नहीं होती हैं। तो राइट आंसर आपका होगा बी नंबर। अगर यहाँ पे आपसे पूछ लिया जाए कि यूनिवर्सल डोनर कौन सा है, यूनिवर्सल डोनर कौन सा है, तो आप क्या बताएंगे? यूनिवर्सल डोनर की बात करेंगे तो ओ, ओ में भी कौन सा, ओ नेगेटिव, क्योंकि ध्यान रखिएगा इसके अंदर एंटीजन नहीं होता है, एंटीजन नहीं होता है किसी भी प्रकार का। और अगर यूनिवर्सल एक्सेप्टर पूछे वहां पे तो सिर्फ आपको ए बी ही दिया गया है, ठीक है, आपको वहां पर तो सिर्फ यूनिवर्सल एक्सेप्टर में सिर्फ ए बी ही दिया गया है। अगर पॉजिटिव नेगेटिव में से पूछ लिया जाए तो ए बी पॉजिटिव जो है ये रहेगा एक्सेप्टर, क्योंकि इसके अंदर एंटीजन ए बी भी होता है, इसके अंदर एंटीजन ए बी तो देखो है ही, साथ में इसके अंदर एंटीजन डी भी होता है, इसी वजह से ये है ए बी पॉजिटिव और इसी वजह से इसको यूनिवर्सल एक्सेप्टर यानी कि ग्राही कहा जाता है, सबसे ले सकता है, और ये है दाता, ठीक है, सार्वत्रिक दाता और सार्वत्रिक ग्राही। नेक्स्ट देखो, ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज ध्यान रखिएगा। भिन्न भिन्न तारों के भिन्न भिन्न रंग निम्नलिखित में से किसकी विविधता की वजह से होते हैं? आप लोग जानते हैं ना स्टार्स के डिफरेंट डिफरेंट से कलर होते हैं, कोई आपको हल्का सा वाइट सा दिखेगा, कोई रेड सा, येलो सा, कुछ इस प्रकार से कलर्स आपको दिखाई देते हैं। वो किस वजह से होते हैं? तो वो होते हैं टेम्परेचर की वजह से। किसकी वजह से होते हैं? टेम्परेचर की वजह से होते हैं। ये बात आप बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जाता है वैसे वैसे कलर चेंज हो जाते हैं। तो हमने यहाँ पे जब देखा है विबग्योर, विब जी वाई ओ आर, ठीक है, नीचे जाने पर क्या होगा? टेम्परेचर कम, या तो फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो R O Y G B I V, VIBGYOR, ठीक है। अब जैसे जैसे नीचे की तरफ जाओगे टेम्परेचर आपका बढ़ेगा, टेम्परेचर यहाँ पर इंक्रीज होगा। यानी कि जैसे आप किसी चीज़ को थोड़ा सा देखा है ना आपने, आप कभी किसी चीज़ को गर्म करते हैं या जो लोहार होते हैं वो जब गर्म करते हैं लोहे को, पहले हल्का रेड होगा, फिर ऑरेंज में तब्दील होगा, फिर येलो, और फिर बाद में उसके अंदर धीरे धीरे ग्रीन और धीरे धीरे फिर ब्लू कलर के छल्ले से बनने लग जाते हैं। यानी कि जो ब्लू कलर आते आते ना उसके अंदर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जाता है ये कलर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो ये सब टेम्परेचर का खेल है, तापमान का खेल है।
नेक्स्ट, ऐसे दो तत्व जिनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या भिन्न भिन्न है लेकिन जिनकी द्रव्यमान संख्या समान हो उसे क्या कहते हैं? इलेक्ट्रॉन अलग अलग है, इलेक्ट्रॉन अलग अलग है तो यानी कि प्रोटॉन जो है ये भी अलग अलग है और एटॉमिक जो नंबर है वो भी कैसा है, अलग अलग है, क्योंकि तीनों सेम ही शो करते हैं लेकिन द्रव्यमान संख्या समान है। जो समान है उसके आगे सम लग जाएगा और ध्यान रखिएगा समभारिक कहते हैं, आइसोबार कहते हैं। सेम एज इट इज प्रश्न पूछा गया था आपके वनपाल Vanrakshak के अंदर। नेक्स्ट, अब यहाँ ध्यान रखिएगा समन्यूट्रॉनिक जिसमें न्यूट्रॉन की संख्या समान हो, सम इलेक्ट्रॉनिक जिसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या समान हो और समस्थानिक जिसमें एटॉमिक नंबर, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या समान हो। Clear? Next, which of the following is not a natural polymer? आपको बताना है इनमें से कौन सा प्राकृतिक बहुलक नहीं है। प्राकृतिक यानी कि नेचुरल नहीं है, आपने उसको आर्टिफिशियली प्राप्त किया है। कपास, रेशम, ऊन या टेफ्लॉन। तो आप देख रहे होंगे कपास आपको मिलती है, रेशम भी मिलता है जो रेशम के कीड़े आते हैं, और ऊन भी आपको नेचुरली मिलता है भेड़ों से। परंतु टेफ्लॉन जो है ये आपका एक आर्टिफिशियल है, आर्टिफिशियल है और इसका जो उपयोग है, आपके पास नॉन स्टिक के बर्तन होते हैं ना बहुत बार जिनमें खाना चिपकता नहीं है, तो उसके अंदर वो जो लेयर होती है ब्लैक कलर की वो टेफ्लॉन की होती है। ओके, नेक्स्ट, गैसोहोल बता दीजिए, गैसोहोल क्या है? एथिल एल्कोहल और मिट्टी का तेल, प्राकृतिक गैस और एथिल एल्कोहल, एल्कोहल में विलय कोई गैस या एथिल अल्कोहल प्लस पेट्रोल। अभी बहुत ज़्यादा चलन में है ना आ, कि पेट्रोल के अंदर, क्योंकि पेट्रोल जो है बीच में इसके दाम बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे, तो फिर कहा जा रहा था कि अब उसमें एथिल अल्कोहल मिलाया जाएगा। और ऐसा क्यों भी किया जाता है, क्योंकि ध्यान रखिएगा पेट्रोल में कार्बन की संख्या बहुत ज़्यादा होती है और एथिल अल्कोहल में क्या है, दो ही है, C two H five O H. तो ये आपका जस्ट जो दारू है, शराब है, उसी को आप एथिल अल्कोहल बोलते हैं। अब क्या किया जा रहा है कि इसमें पेट्रोल में मिलाया जा रहा है, लगभग 90% तो क्या रहेगा पेट्रोल और 10% रहेगा एथिल अल्कोहल। तो कुछ तो कार्बन कम हुआ ना, अगर कार्बन कम होगा तो पॉल्यूशन भी कम होगा, जिससे बेनिफिट है, एनवायरनमेंट थोड़ा सा बचत हो जाएगी, पॉल्यूशन में थोड़ी सी कमी आएगी। तो इसी वजह से ना इसका इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसे आप गैसोहोल कहते हैं। तो गैसोहोल क्या है, तो ध्यान रखिएगा एथिल अल्कोहल और पेट्रोल को ही गैसोहोल कहते हैं। तो फोर्थ नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से इसको ध्यान रखिएगा। Clear? Next, CT scan. CT scan में सीटी का अर्थ बता दीजिए, कैथोड रे ट्यूब, कंप्यूटरीकृत टेस्टिंग, कम्प्यूटेड टोमोग्राफी या कंपार्टमेंटल ट्रैकिंग। तो यहाँ पे सीटी स्कैन में सीटी का मतलब क्या है, तो सीटी का मतलब है कम्प्यूटेड टोमोग्राफी। यहाँ पे आपकी जांच की जाती है, ब्रेन वगैरह का किया जाएगा और एक्चुअली जांच करके पता लगाया जाएगा कि कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। और सीटी स्कैन में ध्यान रखिएगा एक्सरे का इस्तेमाल किया जाता है। कौन सी रेज का इस्तेमाल किया जाता है, एक्स किरणों का इस्तेमाल किया जाता है, कम्प्यूटेड टोमोग्राफी इसे कहते हैं। नेक्स्ट, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, दो सौ एक नंबर प्रश्न है, रबर के वल्कनाइजेशन में रासायनिक की कौन सी जोड़ी इस्तेमाल में की जाती है? रबर का वल्कनाइजेशन, वल्कनाइजेशन का मतलब ये होता है कि जब आपको पेड़ों से जो प्राप्त रबर होता है जिसे आप लेटेक्स कहते हैं, बहुत ही ज़्यादा वो ऐसी क्रीमी सा टेक्सचर होता है, लिक्विड सी फॉर्म में होता है, कठोर नहीं होता है। और हम चाहते हैं कि हमारे पास एक कठोर रबर आए जिससे हम टायर, ट्यूब्स वगैरह बहुत सारे प्लास्टिक के सामान बना पाएँ। क्लियर, रबर के समान। तो इसी वजह से ना हम रबर के साथ एक प्रक्रिया करते हैं जिसे हम वल्केनाइजेशन या वल्कनीकरण कहते हैं। इसमें हम रबर को सल्फर के साथ गर्म करते हैं और इसमें सल्फर का जो कंपाउंड होता है वो होता है लगभग तीन से चार प्रतिशत ही होता है। तो हम क्या लेते हैं, सल्फर और जिंक ऑक्साइड। इसके साथ जब हम रबर को गर्म करते हैं तो रबर आपको काफ़ी कठोर मिल जाता है जिससे टायर, ट्यूब्स वगैरह ये सारी चीज़ें बनाई जा सकती हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा तंतु सबसे कम आग पकड़ता है? तंतु यानी कि फाइबर, तंतु यानी कि फाइबर यानी कि धागा, तो नायलॉन, रेयॉन, टेरिकोट या सूत। तो आप देख रहे हैं कॉटन जो है ये सबसे कम, दिवाली के टाइम पे बोलते नहीं है पटाखे जलाते हो तो थोड़ा सा कॉटन के कपड़े पहन लो, क्योंकि जैसे ही बाकी जो है वो बहुत जल्दी आग पकड़ लेते हैं और आपकी बॉडी के साथ चिपक जाएंगे, जबकि कॉटन के साथ ऐसा नहीं होता है। नायलॉन, रेयॉन, टेरिकोट ये सब तो क्या है, आर्टिफिशियली है। हालांकि रेयॉन को तो हम लोग सेलुलोज से प्राप्त करते हैं, बट ये तो पूरा ही आपका टेरिकोट वगैरह जो है और आपके नायलॉन ये तो बिल्कुल ही आपका आर्टिफिशियल है, तो ये जल्दी आग पकड़ेंगे, परंतु इनमें जब कॉटन की बात करेंगे तो ये सबसे कम आग पकड़ेगा। तो राइट आंसर आपका होगा डी नंबर ऑप्शन। रासायनिक सॉरी समस्थानिक होते हैं एक ही तत्व के परमाणु जिनका समस्थानिक अभी आपको बताया ही था, जिसमें क्या होना चाहिए, परमाणु भार समान नहीं, परमाणु क्रमांक परमाणु भार समान नहीं, क्रमांक तो समान हो सकता है, भार नहीं। तो ध्यान रखिएगा एटॉमिक जो भार है, मास है, वो तो क्या होगा डिफरेंट डिफरेंट, परंतु क्रमांक समान होगा, उसे ही हम समस्थानिक कहते हैं। नेक्स्ट, विशिष्ट प्रतिरोध क्या है? विशिष्ट प्रतिरोध आर क्या होता है, प्रोपोर्शनल एल अपॉन में ए होता है, यानी कि लंबाई के तो समानुपाती, प्रतिरोध समानुपाती होता है लंबाई के, और अनुप्रस्थ काट यानी कि क्रॉस सेक्शनल एरिया के व्युत्क्रमानुपाती होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो हमें क्या करना है, जब हम इस साइन को हटाते हैं तो बराबर रो एल अपॉन में ए लगाते हैं, तो यही क्या है, यही आपका विशिष्ट प्रतिरोध है, यानी कि स्पेसिफिक रेसिस्टेंस है। ओके, तो ध्यान रखिएगा जब आप इनकी वो लगाएंगे, यूनिट्स लगाएंगे, तो यहाँ पे रो बराबर क्या हो जाएगा, आर गुना ए अपॉन में एल हो जाएगा। इसका है ओम गुना मीटर का स्क्वायर, लंबाई का क्या होगा मीटर, तो कैंसिल कर दीजिए तो क्या आ जाएगा ओम गुना मीटर, क्या आएगा ओम गुना मीटर जो है ये इसका सही उत्तर हो जाएगा।
आज का लास्ट क्वेश्चन, टरबाइन के द्वारा बहते पानी और हवा का प्रयोग परिवर्तन के लिए किस परिवर्तन के लिए किया जाता है? यानी कि जब टरबाइंस घूमती हैं, पानी का प्रेशर जब बहुत तेज़ आता है तो टरबाइंस घूमती हैं, इससे हम इलेक्ट्रिसिटी प्राप्त करते हैं ना, थोड़ा सा ध्यान आ रहा होगा। तो टरबाइन जब चलती है, हवा चल रही है, पानी चल रहा है, तो जो चल रहा है जिनके अंदर मोशन है तो उसके अंदर क्या है, काइनेटिक एनर्जी है, यानी कि गतिज ऊर्जा है। जो चीज़ बह रही है, चल रही है, मोशन में है, तो वो गतिज ऊर्जा है। तो हम गतिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने की कोशिश करते हैं। तो ये जो परिवर्तन है इसमें क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी जो है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। तो आप लोग जानते हैं कि एनर्जी को ना तो आप क्रिएट कर सकते हैं ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, बस एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में आप इसको बदल सकते हैं और यही ऊर्जा संरक्षण का नियम है। तो आई होप आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि अच्छी लगी या नहीं, और उसके साथ साथ में सेशन को लाइक कर दीजिएगा, पूरा लास्ट तक देखा करो। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। उसके अलावा और कौन-कौन सी क्लासेस इंपॉर्टेंट हैं उनके जो लिंक है वो आपको ऊपर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, टेक केयर।